Hello future doctors, good morning. मैं हूं आपका दोस्त Dr.Abhishek और स्वागत है एक बार फिर से आप सभी भारत के फ्यूचर डॉक्टर्स का। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी NEET एस्पिरेंट के लिए जिनका सपना डॉक्टर बनने का है, चाहे वो MBBS करना हो, BDS, BMS, BHMS, BUMS या फिर BSMS, यानी हर एक डॉक्टर बनने की चाहत रखने बच्चे के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि एक तो कोविड नाइन्टीन के बढ़ते पेशेंट बच्चों में काफ़ी टेंशन दे रहे हैं, लेकिन वहीं पर राहत भरी खबर आ रही है हाई कोर्ट से। दोस्तों दो स्टेट्स के हाई कोर्ट्स ने बहुत ही बड़ी खुशखबरी दी है हर एक NEET एस्पिरेंट के लिए, और मैं चाहता हूं कि हर एक स्टेट में ये नियम लागू हो ताकि हर एक बच्चा MBBS कर सके, वो भी बहुत आसानी से। दोस्तों खबर निकल के आ रही है केरला से, जहां पर हाई कोर्ट्स ने जो है MBBS फीस स्ट्रक्चर को जो है फिक्स करने के लिए एक पैनल बनाने को आपको बता दें कि प्राइवेट जो मेडिकल कॉलेज हैं ये फ़ी के नाम पर बच्चों से अच्छी खासी रकम लेते हैं और जहाँ पे जो लिमिटेड फीस है उसको भी काफ़ी मात्रा में इंक्रीज़ करके लेते हैं via the form of donation and other. तो इसी सिलसिले में एक बड़ी अपडेट दी है हाई कोर्ट ने और उसने बताया है कि केरला के अंदर MBBS की जो फीस है वो लिमिट कर दी जाए ताकि कोई भी बच्चा एक फ़ीस से अधिक फ़ीस ना दे, यानी जो फीस गवर्नमेंट ने अथराइज़ की है उसी फीस पे वो MBBS कर सके। इसको लेकर निर्णय दिया गया है केरला हाई कोर्ट के द्वारा। वहीं दूसरी जो अपडेट निकल के आ रही है, आप पूरी अपडेट देख भी सकते हैं, अपडेट द हिंदू से ली गई, आप सबसे पढ़ सकते हैं। इसके अलावा दूसरी अपडेट आपके सामने है वो लिया गया है दोस्तों पंजाब से। जी हाँ, पंजाब में एक नया एक्ट पास किया गया है जहां पर MBBS, BDS, BMS ये जो फीस है प्राइवेट कॉलेजेस की, इनको भी फिक्स करने के लिए बात कही गई है और इसमें बताया गया है कि कोई भी प्राइवेट कॉलेज मनचाही फीस स्टूडेंट से ना ले सके, इसके लिए पंजाब हाई कोर्ट ने भी ऑर्डर दी है। दोस्तों ये पूरी अपडेट आप देखेंगे तो ऑर्डर दिखा दूँ आपको। The state shall regulate the admission, fix fee and make का reservation for different category in admission. The private health science educational institutes which include all medical, dental, Ayurvedic and homeopathic colleges in the states. यानी कि कोई भी फीस ज़्यादा ना ले, सीटों का reservation एक सही ढंग में किया जाए ताकि हर एक योग्य बच्चे को MBBS, BDS, BHMS, BMS में आसानी हो करने में। फिलहाल के लिए बड़ी अपडेट है, आप सभी इस अपडेट की कॉपी अपने पास सेफ रखें ताकि जब आप MBBS करने के लिए जाएं किसी भी प्राइवेट कॉलेज में तो वहां पर इस अपडेट को दिखा के आप अपनी फ़ी भी कम करा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बड़ी अपडेट है। कहते हैं ना कि किसी चीज़ की जानकारी होना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपके इसीलिए है कि केरला प्लस पंजाब में एक बॉडी बन रही है जो फीस को रेगुलेट करेगी ताकि कोई भी प्राइवेट कॉलेज जो है फालतू की फ़ीस बच्चों से ना ले सके। दोस्तों मैं चाहता हूं कि ये ऐसे ही न्यूज़, ऐसे ही नियम कानून देश के हर एक स्टेट में लागू हों ताकि जो प्राइवेट कॉलेजेस मनचाही फीस लेती है वो ना ले पाएँ और एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली का बच्चा भी डॉक्टर बन सके। आप सभी के विचार में आप भी बताएं कमेंट सेक्शन में। छोटी सी रिक्वेस्ट एट लास्ट, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। इतना ही कहूँगा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।